हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? आई होप ये आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी का Practice Set. पूरे 50 क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे और ये Practice Set का 11वां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली Practice Set की वीडियोस नहीं देखें तो आप लोग जाके प्ले लिस्ट में देख सकते हैं, काफ़ी सारी Practice Set की वीडियोस वहाँ पे पड़ी हैं। अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखने हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैंने एक अलग से प्ले लिस्ट बनाया है, तो वहाँ पे मैं 2016 से लेके 2020 तक के पेपर्स मैं डाल दिया हूँ, यानी कि पाँचों साल के पेपर्स डाल दिया हूँ। आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे Telegram Channel की लिंक है, आप लोग वहां से डायरेक्ट ज्वाइन होके हर एक पेपर्स की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग 50 प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को 2021 में बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि हर एक बीएड की जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो रहे उसका नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। अगर आप लोगों को एक फ्री सीट लेनी है तो आप लोग अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, अभी भी बहुत समय है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। यह पंक्ति किसकी है? रहीम, रामानंद, कबीर, अज्ञेय। किसकी पंक्ति है आपको बताना है। पूरे 50 क्वेश्चंस में से आपके लास्ट में जितने भी स्कोर बने तो आप लोग अपने नाम स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो देखिए, जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। यह जो पंक्ति है फ्रेंड्स, ये है कबीर की। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप लोग हर एक क्वेश्चन का भी जवाब देते चल सकते हैं, या तो लास्ट में आप लोग अपना स्कोर बताइएगा। पेन कॉपी अपने साथ में रख के हर क्वेश्चंस को नोट करते चलें। अगला क्वेश्चन, द्विवेदी युग नामकरण किया गया, यानी कि जो द्विवेदी युग है इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया था आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं अपना राइट आंसर। तो देखिए, द्विवेदी युग जो नामकरण किया गया था वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर किया गया था। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, लोक मंगल की भावना का सर्वश्रेष्ठ कवि इनमें से कौन है? ठीक है ना, लोक मंगल की भावना का सर्वश्रेष्ठ कवि इनमें से कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिए, लोक मंगल की भावना का जो सर्वश्रेष्ठ कवि हैं इनमें से वो हैं आपके Goswami Tulsidas. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का right answer. Important question, star लगा लीजिए अभी के अभी इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से किस वाक्य में संप्रदान कारक है? आपको इनमें से चारों वाक्यों में से बताना है किसमें संप्रदान कारक है।
यहाँ पे वाक्यों को आप लोग पढ़ सकते हैं। मेरा घर स्टेशन से बहुत दूर है, राम घर पर सो रहा है, राजा ने निर्धनों को कंबल दिए, निशार खेलता है। संप्रदान कारक किसमें है आपको बताना है। तो देखिए संप्रदान कारक ये वाले वाक्य में है, राजा ने निर्धनों को कंबल दिए। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला question very very most important question है, इसमें आपको बताना है तालव्य व्यंजन कौन सा है, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन में तालव्य व्यंजन आपको बताना है। व्यंजन से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो तालव्य व्यंजन आपके होंगे चा, छा, जा, झा। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, किस शब्द में ए स्वर नहीं है, ठीक है ना, किस शब्द में ए स्वर नहीं है। पढ़ते हैं वैदिक, एक, पैतृक, स्नेह। ए स्वर किसमें नहीं है आपको बताना है। तो स्नेह जो है शब्द जो है इसमें ही ए स्वर नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, गद्य की विधा है, गद्य की विधा है कौन है? व्यंग्य, लघु कथा, निबंध, जो भी हो आप लोग फटाफट बताएं गद्य की विधा कौन सी है इसमें। तो देखिए गद्य की जो विधा है इनमें से व्यंग्य है, लघु कथा है, निबंध है, यानी कि ये सभी तीनों हैं गद्य की विधा। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन ये है, हिंदी साहित्य का सर्वश्रेष्ठ युग किसको माना जाता है? वीर गाथा काल को, या रीति काल को, या आधुनिक काल को, या ये सभी। फटाफट बताएं जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो। तो देखिए हिंदी साहित्य का सर्वश्रेष्ठ युग जो माना जाता है वो माना जाता है आधुनिक काल को। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, पत्र के प्रकार हैं, ठीक है ना, पत्र के प्रकार कौन से हैं आपको बताना है। औपचारिक या अनौपचारिक या ए व दोनों, इनमें से कोई नहीं। जो भी हो पत्र के प्रकार आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए जो पत्र के प्रकार होते हैं वो औपचारिक और अनौपचारिक दोनों होते हैं, तो ऑप्शन बी मैच कर रहा है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन ये है, आधुनिक काल का जन्म कब हुआ? कब हुआ है आधुनिक काल का जन्म आपको बताना है। तो आधुनिक काल का जो जन्म हुआ है फ्रेंड्स वो है अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निबंध का गुण है। निबंध का गुण आपको बताना है क्या है इनमें से। व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति, सहभागिता का आत्मीय या अनौपचारिक स्तर, ए व बी दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। निबंध का गुण आप लोग बताएं फटाफट इस क्वेश्चन का जो भी राइट आंसर हो। तो देखिए फ्रेंड्स जो निबंध का गुण होता है वो होता है व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति और सहभागिता का आत्मीय या अनौपचारिक स्तर। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि ए व बी दोनों होगा निबंध का गुण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुवचन कहते हैं। बहुवचन आपको बताना है किसे कहते हैं आपको।
शब्द के जिस रूप में बहु का बोध हो या शब्द के जिस रूप में वस्तु या प्राणियों का संख्या का बोध हो, शब्द के जिस रूप में किसी की जाति का बोध हो, शब्द के जिस रूप में एक से अधिक हो, बहुवचन किसे कहते हैं आपको बताना है। ये तो सिंपल सा है ना, जो शब्द के जिस रूप में एक से अधिक का बोध हो, ठीक है ना, वो बहुवचन कहलाता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, कौन सा समूह प्रश्नवाचक सर्वनामों का है? प्रश्नवाचक सर्वनामों का कौन सा है समूह आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कौन, किसे, कब, यही जो है समूह प्रश्नवाचक सर्वनामों का है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन हम लोग रीड करते हैं, जहाँ एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी पूर्ण क्रिया के होने का बोध होता है, जैसे दिनेश पढ़कर सोया, वहाँ पहली क्रिया को कहते हैं तात्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, क्रियार्थक क्रिया। क्या कहते हैं पहली क्रिया को आप लोग बताएं फटाफट। तो देखिए पहली क्रिया को जो कहते हैं फ्रेंड्स वो कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, एक पद वाक्यांश या उपवाक्य का संबंध दूसरे पर वाक्यांश या उपवाक्य में जोड़ने वाले अव्यय को कहते हैं, क्या कहते हैं आपको बताना है। ऑप्शन देख सकते हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो उस अव्यय को कहते हैं समुच्चय बोधक अवयव, ठीक है ना, समुच्चय बोधक अव्यय। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, कौन सा वर्ण घोष नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे जरूर क्वेश्चन आया करता है। ऑप्शन दे दिए जाते हैं कि बताइए इसमें से वर्ण घोष कौन सा नहीं है। तो देखिए वर्ण घोष इसमें से छा वाला नहीं है, ठीक है ना, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, दिगंबर का संधि विच्छेद है। दिगंबर का बहुत ही सिंपल इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। दिगंबर का सही संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। तो दिगंबर का जो सही संधि विच्छेद होता है फ्रेंड्स वो होता है दिग धन अंबर। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो गिरीश का संधि विच्छेद है ना, हर एक एग्जाम में रिपीट हुआ करता है, तो इसको आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। गिरीश का संधि विच्छेद शब्द क्या होगा। आज के बाद अगर कभी ये क्वेश्चन आपको दिखे तो ये गलत नहीं होना चाहिए। तो गिरीश का फ्रेंड्स जो संधि विच्छेद होता है वो होता है गिरिधन ईस। ऑप्शन डी मैच होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, स्वर संधि के कुल कितने भेद हैं? स्टार लगाइए, अभी का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वर संधि के कुल कितने भेद होते हैं आपको बताना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, जब आप लोग संधि पढ़े होंगे या अभी नहीं पढ़े होंगे तो ये आपको तुरंत देखने को मिलेगा कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं।
तो स्वर संधि के कुल कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, राम आया भाई से मिला और तुरंत लौट गया, यह वाक्य है मिश्र वाक्य या संयुक्त वाक्य या सरल वाक्य या जटिल वाक्य, कौन सा वाक्य है इसमें आपको बताना है। तो इसमें जो है वाक्य आपका है संयुक्त वाक्य, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, आधुनिक काल के युग हैं, ठीक है ना, आधुनिक काल के युग हैं कौन से हैं आपको बताना है। तो आधुनिक काल के जो युग हैं फ्रेंड्स वो हैं प्रगतिवाद और रहस्यवाद और प्रयोगवाद, ठीक है ना, ये तीनों हैं। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ये सभी वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कबीर की रचनाओं का संकलन किसने किया था? ठीक है ना, कबीर की रचनाओं का संकलन किसने किया था? ईश्वरदास ने या दादू ने या रैदास ने या धर्मदास ने, किसने किया था? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो कबीर की रचनाओं का संकलन किसने किया था? धर्मदास जी ने किए थे। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं आपको बताना है। पंद्रह, पच्चीस, अट्ठारह, बाईस। तो हिंदी भाषा में जो बोलियां हैं फ्रेंड्स वो हैं अट्ठारह। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, तद्भव पत्रिका के संपादक हैं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए आप लोग। तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम क्या है आपको बताना है। लीलाधर जागुड़ी, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी, हरि प्रसाद उपाध्याय, अखिलेश। जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट बताएं। तो तद्भव पत्रिका के जो संपादक का नाम है वो है अखिलेश। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये रहा बहुत तगड़ा क्वेश्चन ये वाला, सूर सागर किस भाषा की रचना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूर सागर किस भाषा की रचना है आपको बताना है। तो सूर सागर जो है ये ब्रज भाषा की रचना है, ठीक है ना, भूलना नहीं है, सूर सागर ब्रज भाषा की रचना है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, लंबोदर में कौन सा समास है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, लंबोदर में कौन सा समास है आपको बताना है। द्वंद्व समास तो होगा ही नहीं, तत्पुरुष समास आपको बताना है, द्विगु समास, बहुव्रीहि, कौन सा समास होगा इसमें बताइए फटाफट लंबोदर में। तो लंबोदर में फ्रेंड्स जो आपका समास होगा वो होगा बहुव्रीहि समास। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, बेटा का सही पर्यायवाची नहीं है, ठीक है ना, यानी कि इनमें बेटा का जो पर्यायवाची है तीन दिया गया है और सही पर्यायवाची आपको बताना है कौन सा नहीं है, चारों में से जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो।
तो देखिए जो बेटा का सही पर्यायवाची शब्द नहीं है वो है आपका अग्रज, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन विलोम शब्द से है, विचलित का विलोम क्या होगा आपको बताना है, विचलित का। तो देखिए विचलित का विलोम शब्द होगा अविचलित, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन स्टार लगा लीजिए अभी के अभी क्वेश्चन में, क्या है जो पढ़ा ना जा सके के लिए एक शब्द चुनिए, उसके लिए एक शब्द क्या होगा जो पढ़ा ना जा सके, तो उसके लिए एक शब्द होगा अपठनीय, ठीक है ना, जो पढ़ा ना जा सके उसके लिए एक शब्द होगा अपठनीय, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। स्वर्णकार का तद्भव रूप है, स्वर्णकार का तद्भव रूप क्या होगा, यानी कि जो स्वर्णकार है ये तत्सम शब्द है आपका और इसका तद्भव रूप आपको बताना है क्या होगा। तो स्वर्णकार का तद्भव रूप क्या होगा, सुनार, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, प्रति उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? जो उपसर्ग होता है वो शब्द के पहले में लगता है, ठीक है ना। तो इसको हम पढ़ते हैं चारों में से, प्रतिदिन, प्रतिनिधि, प्रतिध्वनि, प्रतिभा। तो प्रति उपसर्ग किसमें नहीं है ये आपको बताना है। तो इसमें तो देखिए प्रतिदिन में आपका प्रति आ रहा है, इसमें प्रति आ रहा है, प्रति इसमें भी आ रहा है, तो इसमें प्रतिभा, तो इसमें जो है आपका प्रति उपसर्ग नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन वही है, उपसर्ग का है, इसमें भी आपको बताना है अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग है, ठीक है ना, अध्यक्ष शब्द, तो अधि में ही आपका उपसर्ग है अध्यक्ष, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है ना। अध्यक्ष में जो आपका उपसर्ग है वो है अधि, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं आप लोग, कष्ट का अर्थ है, कष्ट का अर्थ क्या होगा, खेद या शारीरिक असुविधा या दुख या शोक। तो कष्ट का जो फ्रेंड्स अर्थ होता है वो होता है शारीरिक असुविधा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, कहावत वाला है, क्या है, कंगाली में आटा गीला कहावत का अर्थ है, ठीक है ना, कंगाली में आटा गीला कहावत का क्या अर्थ है आपको बताना है। मुसीबत पर मुसीबत आना, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि कंगाली में आटा गीला का कहावत का अर्थ होगा मुसीबत पर मुसीबत आना, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न प्रश्न में दिए गए विकल्पों में शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे जागृत वाला शब्द दिया गया है, इसमें से आपको चारों में से बताना है कि कौन सा आपका शुद्ध होगा। जागृत ये तो बिल्कुल गलत है, जागृत ये भी गलत है, ये जागृत आपका करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ये भी गलत होगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जागृत आपको बोलना नहीं है कौन किस तरह लिखा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, दिए गए प्रश्न के चार विकल्पों में से सही वाक्य का चयन कीजिए। चारों में से सही वाक्य का आपका चयन करना है।
पढ़ते हैं, तुम्हारा यह कहना मेरे लिए बड़ी बात होगी, ये आपका गलत वाक्य है। तुम्हारा यह कहना मेरे लिए बड़ी बात होगी, ये आपका शुद्ध वाक्य है, सही वाक्य बोल सकते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, प्रिय वस्तु के नाश के कारण उत्पन्न होने वाले चित्त की व्याकुलता कहलाती है। क्वेश्चन आप लोगों को दोबारा पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं अच्छे से। तो देखिए, प्रिय वस्तु के नाश के कारण उत्पन्न होने वाले चित्त की व्याकुलता कहलाती है करुण रस। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, विषम मात्रिक छंद है, ठीक है ना, विषम मात्रिक छंद है क्या है आपको बताना है। तो देखिए विषम मात्रिक छंद आपका कुंडलिया है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में अलंकार है। अलंकार इसमें बताना है क्या होगा। तो देखिए इसमें जो अलंकार होगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, गद्यांश आ गया है क्वेश्चन, और ये पाँच नंबर पाँच क्वेश्चन आए करते हैं, फ्री के होते हैं। आपके एग्जाम में तो एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो दस नंबर आप लोग फ्री का ले सकते हैं। तो ये थोड़ा गद्यांश थोड़ा लंबा है, मैं आपको आंसर केवल बता दूंगा और मैं आपको इसको करने का तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले इसको कैसे किया जाता है, तो देखिए सबसे पहले आपको प्रश्नों को पढ़ना होगा, यानी कि जितने प्रश्न दिए रहते हैं आपको उसको पढ़ना होगा। उसके बाद आपको गद्यांश को पढ़ना होगा, ठीक है ना। जैसे जैसे उत्तर आपका मिलता जाए वहीं से आप टिक करते चले जाइए, ठीक है ना। तो इसमें थोड़ा दिक्कत हो जाएगी पढ़ने में, तो मैं आपको आंसर इसका बता दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चंस क्या था। पहला जो है, विद्या का अभ्यास करने वाले व्यक्तियों को साथियों की कमी महसूस नहीं होती है क्योंकि, क्या कारण था, ये सारा गद्यांश में इसमें दिया गया था, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि पुस्तकें उनकी साथी होती थी। ये सारा उसमें आपको गद्यांश में देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है तो आप लोग पीडीएफ्स में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, विद्याभ्यासी पुरुष के पास किसका वास रहता था? तो पुस्तकों का वास रहता था विद्याभ्यासी पुरुष के पास। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अध्ययन के लिए किस नियम का दृढ़ता से पालन होना चाहिए? अध्ययन के लिए किसका नियम दृढ़ता से पालन होना चाहिए? तो अध्ययन के लिए नित्य एक समय निश्चित किया जाए। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, कौन सा शब्द प्रा उपसर्ग लगाकर नहीं बना है? किसमें प्रा उपसर्ग नहीं लगा है ये आपको बताना है। प्रयुक्त, प्रसिद्ध इसमें भी लगा है, प्रयुक्त में भी लगा है, प्रश्न इसमें जो है आपका प्रा उपसर्ग लगाकर नहीं बना है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, विद्वान शब्द का विलोम शब्द है। ये तो आप लोग अपने से ही कर सकते हैं। जैसे अगर पांच प्रश्न पूछा जा रहा है उसमें तो तीन प्रश्न तो उससे ही रहेगा और दो क्वेश्चंस या तो संधि विच्छेद उसमें दे दिया जाता है, विलोम शब्द दे दिया जाता है, शुद्ध वाक्य पूछ लिया जाता है उसी में, तो आसानी से आप लोग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। तो इसका जो राइट आंसर होगा विद्वान शब्द का विलोम शब्द होगा वो होगा मूर्ख। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यहाँ पे देख सकते हैं स्त्री पुरुष में समास है। ये ट्रिक तो मैं आपको बताया हूँ, जिसमें आयोजक का चिन्ह बीच में लगा रहे तो वो द्वंद्व समास होता है। आंख मूंद के लगा देना है। स्त्री पुरुष में कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा। अगला क्वेश्चन, दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है, आना पंक्ति है। किसकी पंक्ति है? रैदास, रामानंद, कबीर, तुलसीदास, किसकी पंक्ति है? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो फ्रेंड्स ये पंक्ति है आपकी तुलसीदास जी की। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं आप लोग, जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सोई हरि का होई, यह पंक्ति किसकी है? तो यह पंक्ति है आपकी कबीर की। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कीर्ति कला किस कवि की रचना है? कीर्ति कला किस कवि की रचना है आपको बताना है। तो ये है विद्यापति की रचना। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, रीतिकाल के कवि हैं। रीतिकाल के कवि हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रीतिकाल के कवि कौन हैं आपको बताना है। तो रीतिकाल के जो कवि हैं वो हैं Bakshi Hansraj ji. Option A correct होगा। ये रहा लास्ट वीडियो का क्वेश्चन, भारतेंदु जी के काव्य में कितनी शैलियों का दर्शन मिलता है? फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग बताएं। तो भारतेंदु जी के काव्य में कितनी शैलियों का दर्शन मिलता है? चार शैलियों का। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस हिंदी के। तो इन क्वेश्चंस को आप लोग नोट ज़रूर किया करें, ये क्वेश्चंस बहुत ही हेल्पफुल होंगे आपके एग्जाम में। यही क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं, अलग से क्वेश्चंस नहीं बनाए जाते हैं। तो डेली आप लोग Practice Set की वीडियोस देखा करें, और भी प्लेलिस्ट में वीडियो अवेलेबल हैं, आप लोग वहां से देख सकते हैं। अगर आपके मन में कुछ डाउट है बीएड से संबंधित, आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेरी हो आपकी। और चैनल से जुड़े रहें, चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। Thank you. PDF Telegram से प्राप्त कर सकते हैं।